दोस्तों खुश आमदीद। आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम अपने तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करेंगे, जिन्होंने हमारा साथ दिया और हम अपने हज़ार यूट्यूब सब्सक्राइबर्स का माइलस्टोन तय कर पाए। जिन दोस्तों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम अपने अगले हदफ तक पहुंच सकें। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसे गेम की कहानी जिसको बचपन में आप सब ने अगर खेला नहीं तो देखा ज़रूर है। जी हाँ, आज हम आपको मशहूर ज़माना first person shooter game Doom की कहानी सुनाएंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Doom 1993 में रिलीज़ किया गया और इसको आईडी सॉफ्टवेयर ने डेवलप किया। इस गेम में एक स्पेस मरीन को दिखाया गया है जो कि मुख्तलिफ अनडेड और राक्षस से मुकाबला करता नजर आता है। आईडी सॉफ्टवेयर Doom से पहले कमांडर कीन और वुल्फनस्टीन 3D लॉन्च कर चुकी थी। इस गेम के लॉन्च होते ही Doom ने धूम मचा दी और सिर्फ दो साल के अंदर अंदर इसको दो करोड़ लोग खेल चुके थे। ग्राफिक्स के एतबार से ये उस वक्त के रिलीज़ गेम से खासा बेहतर था और इसमें आप मुख्तलिफ गन से दुश्मन पे वार करके दिल को तसल्ली देते थे। आप मुख्तलिफ बलाओं और एलियंस की धज्जियाँ जब अपने मनपसंद गन से उड़ाते थे और गेम में आगे बढ़ते थे तो साथ देखने वाले लोग भी खासा महसूस होते थे। दोस्तों, इस गेम ने रातों रात इतनी मकबूलियत हासिल कर ली कि देखते ही देखते ये गेम हर कंप्यूटर वाले घराने की जीनत बन गई और इसको फर्स्ट पर्सन शूटिंग गेम का पायनियर समझा जाता है। इस गेम के फ्यूचरिस्टिक ग्राफिक्स और थ्री डी गेम प्ले ने इस गेम को चार चांद लगा दिए। जिस दौर में Doom रिलीज़ किया गया उस वक्त लोगों की खासी फैसिनेशन एलियंस और स्पेस क्राफ्ट और खलाई मखलूक की तरफ थी और चूँकि उस वक्त इंटरनेट इतना पॉपुलर नहीं हुआ था, इसीलिए ये गेम हम सबको बहुत पसंद आया। इस गेम की थीम साइंस फिक्शन और हॉरर थी। जब भी अगर आपने ये गेम लाइट बंद करके कभी खेला हो तो आप डर से जाते थे। Doom की स्टोरी की तरफ गेम प्लेयर्स ने इतना ध्यान नहीं दिया और इसका प्लॉट बहुत ही सिंपल है। तो चलते हैं स्टोरी की जानिब। स्टोरी का आगाज़ एक कैरेक्टर से होता है जिसको Doom गाय के नाम से जाना जाता है। Doom गाय एक बहुत ही स्किल्ड मरीन और ज़बरदस्त किस्म का सोल्जर होता है। हिस्ट्री के मुताबिक जब Doom गाय को उसका बड़ा अफसर हुक्म देता है कि वो कि वो निहत्थे अवाम पे गोलियां चलाए तो वो ये ऑर्डर ठुकरा देता है और जवाब देता है कि इस तरह की साफाकी और बारबेरियत करने के लिए वो फोर्स में नहीं आया था। और फिर सज़ा के तौर पे Doom गाय को मार्स भेज दिया जाता है। Doom गाय फिर यूनियन एरोस्पेस कॉरपोरेशन के लिए जॉब करना शुरू करता है, जो कि इंटर डायमेंशनल ट्रांसपोर्टेशन और सीक्रेट एक्सपेरिमेंट पे रिसर्च करते हैं। ये रिसर्चेज काफ़ी खुफिया नेचर की होती हैं और इन पे काम करना बहुत ही डेंजरस समझा जाता है, इसीलिए इनकी सिक्योरिटी टीम में ज़्यादातर बहुत ही ख़तरनाक किस्म के सोल्जर्स को भर्ती किया जाता है। अचानक एक दिन एक एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है और जिसकी वजह से बहुत सारी ख़तरनाक बलाएं डेमोस और फोबोस के प्लैनेट पे हमलावर हो जाती हैं।
इन प्लैनेट्स की सिक्योरिटी टीम्स जवाबी कार्रवाई करती हैं, लेकिन ये बलाएं और ज़ॉम्बीज़ का अटैक इतना शदीद होता है कि दोनों प्लैनेट्स में तमाम लोग ही या तो अपनी जान खो बैठते हैं या ज़ॉम्बी बन जाते हैं। फिर मार्स से एक भारी नफरी इन प्लैनेट से बहुत सारा असला लेके पहुंचती है और इस टीम में Doom गाय भी शामिल होता है। यहाँ से गेम का आगाज़ होता है और आपके पास एक हैंडगन के अलावा कुछ भी नहीं होता। बहुत जल्द रेडियो कांटेक्ट मुनक़ता हो जाता है और आखिरी सर्वाइवर इस प्लैनेट पे Doom गाय। फिर आहिस्ता आहिस्ता करके Doom गाय इस बेस के पैरामीटर का जायज़ा लेता है और shotgun, plasma gun, rocket launcher जैसी बड़ी बड़ी गन्स का इस्तेमाल करते हुए इस बेस के बीच में पहुंच जाता है, जहां इसकी हर किस्म की ख़तरनाक बलाओं से मुकाबला करना पड़ता है। दोस्तों, इस गेम की स्टोरी में तो इतनी डिटेल्स मौजूद नहीं है, लेकिन इसके गेम प्ले में ख़ासी तवज्जो दी गई। हर स्टेज में आपका एक ही हदफ होता है कि किसी भी तरह एग्जिट तक पहुंचा जाए और जैसे ही आप उस एरिया से एग्जिट करते हो अगले स्टेज का आगाज़ हो जाता है। कई दफ़ा स्टेजेस बहुत ही भूल भुलैया होते हैं और एग्जिट ढूंढने के चक्कर में आप कोई सीक्रेट रूम तक भी पहुंच जाते हैं, जहां से आपको बहुत सारे बोनस आइटम्स भी मिलते हैं। इस गेम में अगर आपकी गोलियां ख़त्म हो जाएं तो फिर आप मुक्कों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। Doom की एक और ख़ास बात यह है कि उसमें आप मुख्तलिफ़ किस्म के वेपन्स हैं, जिसमें शॉटगन, चेनसॉ, रॉकेट लॉन्चर और सबसे ज़्यादा डैमेज करने वाली B F G nine thousand है, जो कि एक ही गोली में काफ़ी सारे दुश्मनों का ख़ात्मा कर देती है। दोस्तों, आपको एक और दिलचस्प बात बताते चलें कि Doom ने इतनी जल्दी इतनी ज़्यादा पजीराई हासिल कर ली कि बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट के एम्प्लॉयज़ इस गेम को इतना खेलने लगे कि उनकी अपनी जॉब से ध्यान उठ गया और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की प्रोडक्टिविटी काफ़ी गिर गई। इसलिए आजकल कंपनीज अगर आपको कंप्यूटर या लैपटॉप देती हैं तो एप्लीकेशंस को डाउनलोड करने पे लॉक लगा देती हैं। Doom अपने दौर का बहुत ही यादगार गेम है और इस गेम से हम सब की यादें वाबस्ता हैं। ये थी हमारी Doom पे एक मुख्तसर सी वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। आपका बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में।